जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद। award wapsi के बारे में तो आप लोगों ने सुना ही होगा। हमारे देश के जितने भी साहित्यकार हैं या कला के क्षेत्र से आने वाले लोग हैं, जब भी उनको अपनी नाराज़गी जतानी होती है तो award wapsi का जो पूरा एक सिनेरियो होता है वो शुरू हो जाता है। तो ऐसे में होता यह है कि जब भी कोई सरकार किसी शख्स को कोई अवार्ड देती है तो ऐसे में सरकार की घोर छिछलेदार हो जाती है कि लो भैया अवार्ड ही वापस कर दिया इन्होंने तो हमारा। लेकिन क्या होता है कि अभी कुछ समय पहले की अगर आपको ध्यान हो बात, तो जब पहलवान लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे तब इन्होंने अपने मेडल्स जो कि इन्होंने देश विदेश में जीते थे उन सभी मेडल्स को वापस करने का या फिर गंगा में बहाने का ऐलान कर दिया था। हालांकि ऐसा कुछ हुआ नहीं और बात आई गई सी हो गई। पर award wapsi हम लोग एक एक समय पर देखते ही रहते हैं। पिछले कुछ समय में भी हमने award wapsi की बातें सुनी, लेकिन अब सरकार ने एक ऐसा बड़ा कदम उठाया है जिससे कि award wapsi करने वालों की सीधे सीधे तौर पर ये जो लाइन है ना award wapsi वाली, यही खत्म हो जाएगी। कई लोग हैं जो कि इसका विरोध कर रहे हैं, लेकिन क्या हुआ है ऐसा कि award wapsi अब नहीं हो सकेगी, पहले जरा वो जान लेते हैं। हमारे देश में कई सारे विभिन्न विभिन्न क्षेत्र हैं जहां पर कि आपको अवार्ड मिलता है, आपका मान सम्मान होता है और तरह तरह की बातें हैं। लेकिन इन सब के बीच में अगर आप इस बात को समझें तो award wapsi का जो चलन है वो पिछले कुछ सालों में बहुत तेजी से बढ़ा। देश में अलग अलग मुद्दों और विवादों के बीच award wapsi की काफ़ी चर्चा हुई। हाल ही में मणिपुर के टॉप एथलीट्स ने award wapsi की धमकी दे डाली। उनका कहना था कि अगर मणिपुर में भड़की हिंसा जल्द शांत नहीं हुई तो अवार्ड वापस करना शुरू करेंगे। इससे पहले कुश्ती संघ के अध्यक्ष और बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ धरना दे रहे पहलवानों अपने मेडल गंगा नदी में बहाने के लिए हरिद्वार पहुंच गए। इस तरह की घटनाएं भविष्य में ना हो, इसलिए अवार्ड देने से पहले प्राप्तकर्ता से अंडरटेकिंग फॉर्म भरवाने की सिफारिश करी गई। संसदीय समिति की सिफारिश है कि शीर्ष सांस्कृतिक संस्थानों और अकादमियों को पुरस्कार वापसी जैसी स्थिति से बचने के लिए प्राप्तकर्ता से पूर्व वचन लेना चाहिए। संसद की स्थायी समिति ने इसे देश का अपमान बताया और कहा कि इससे पुरस्कारों की साख खराब हो रही। इससे बचने के लिए कमेटी ने सरकार से एक ऐसी व्यवस्था बनाने की सिफारिश करी जिसमें कि पुरस्कार देने से पहले अवार्ड पाने वाले कलाकार, लेखक और अन्य बुद्धिजीवी से इस बात की सहमति ले ली जाए कि वो भविष्य में पुरस्कार वापस नहीं करेंगे या इस प्रकार की स्थिति को उत्पन्न नहीं करेंगे। संसदीय समिति का कहना है कि अवार्ड पाने वाले उम्मीदवार से पहले एक शपथ पत्र भरवाना चाहिए और बगैर सहमति किसी को भी पुरस्कार नहीं दिया जाना चाहिए। अपनी सिफारिश रखते हुए समिति ने ऐसे कई मामलों का जिक्र किया जिनमें award wapsi की बात उठी थी। सदस्यों ने साल 2015 में कर्नाटका के प्रख्यात लेखक कलबुर्गी की हत्या के बाद award wapsi मामले का भी जिक्र किया। समिति ने कहा कि ये लोकतांत्रिक देश है, हमारा संविधान हर नागरिक को भाषण और अभिव्यक्ति की आज़ादी देता है। संविधान विरोध प्रदर्शन की भी आपको आज़ादी देता है, लेकिन पुरस्कार लौटाना विरोध का एक तरीका बन चुका है। सदस्य ने कहा कि समिति को सरकार को उन वास्तविक मुद्दों पर दृढ़ता से टिप्पणी करनी चाहिए जिनके विरोध में ऐसे पुरस्कार लौटाए गए और उन्हें हल करने की दिशा में काम भी करना चाहिए। इससे विरोध प्रदर्शन के दौरान पुरस्कार वापसी के मुद्दे को सुलझाया जा सकता है। समिति ने अपनी सिफारिश में कहा कि जब भी कोई पुरस्कार दिया जाए तो प्राप्तकर्ता की ओर से इस बात की सहमति जरूर ली जाए कि वो भविष्य में पुरस्कार वापस नहीं करे।
ताकि वो राजनीतिक कारणों से इसे वापस ना लौटाए। समिति का कहना है कि साहित्य अकादमी साहित्य पुरस्कार देने वाली दूसरी अकादमियां और एक गैर राजनीतिक संगठन, इसलिए राजनीति के लिए यहाँ कोई जगह नहीं है। ऐसा करने वालों को किसी जूरी में रखने या फिर किसी अहम पद पर नामित नहीं किया जाना चाहिए। आपको बता दूं कि इस समिति में लोकसभा के इक्कीस सदस्य और राज्यसभा के दस सदस्य शामिल हैं। संस्कृति मंत्रालय से जुड़ी संसद की इस स्थायी समिति के अध्यक्ष राज्यसभा सांसद व वाईएसआर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता वी विजयसाई रेड्डी भी। तो जाहिर सी बात है, इस, इस प्रस्ताव को यदि मंजूरी मिल जाती है तो आने वाले समय में जो award wapsi है उसके ऊपर एक बड़े तौर पर आ, जो लगाम है वो कस पाएगी। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।